अज ने आपके साथ एक्सराइस 3.2 का वेस्टिन नमबर 3 डिसक्स करूगी क्वेस्टिन एंग कंपेरिंग देशियो एवन बाइटो बीवन बाइटो और दीवन बाइटो और दीवन बाइटो तो अब हमें बताना है कि कौन से कंसिस्टेंट है कौन से इंकंसिस्टेंट है तो स्टुडेंट कंसिस्टेंट होता है वो जिसका कोई भी स्वलिशन होता है जैसे कि मैं बताऊं हमने पढ़ेते कि इंटेसेक्टिंग क्या होते है जब A1 बाइटो B1 बाइटो के बराबर नही होता है कोइंसिडेंट क्या होता है जब A1 by A2, B1 by B2, C1 by C2 आपस में बराबर होते हैं तो स्टूडेंट यह तोनों जो है ना यह दोनों हैं आपके कंसिस्टेंट ठीक है इन डौनों के सॉल्यूशन होते है लेकिन यह जो आपको पैनलाइज दिγह रही है कोई भी सोलिशन नहीं होता है इसलिए इसको बोलते हैं इंकनसिस्टेंट ठीक है, तो हमें बताने हैं कि कौन से consistent है और कौन से inconsistent है तो मैं आपको बताते हूं कि किस तरीके से हम इसे solve करेंगे So, ये part हम इसको solve करते हैं मैंने आपको पहली में बतायता कि कोई भी चीज जो इधर है उसको इधर लियाए तो मैं क्या लिखेंगे, 3x plus 2y minus 5 is equal to 0 और 2x plus 3y minus 7 is equal to 0 अब आपको क्या करना है, आपको a1 और a2 फाइंड करना है b1 और b2 फाइंड करना है, c1 और c2 फाइंड करना है ओके, so a1 कितना है 3 और a2 कितना है 2, b1 कितना है 2 और b2 3 c1 is minus 5, c2 is minus 7 अब हम इसको रखेंगे a1 by a2, b1 by b2 और c1 by c2 so minus से minus cancel हो रहा है तो हम देख पारें कि ये दोनों ही आपस में equal नहीं तो हम आगे move नहीं करेंगे, तो ये कौनजी equation हो गई, a1 by a2 बराबर नहीं है, किसके, d1 by b2 है ये कौनजी line होती है, ये होती है, interceptive lines लेकिन हम ये आपन lines में बताने है, हमें बताने है, consistent है ये नहीं है अगर उपर से दो condition आती है, तो वो consistent होता है तो ये ही condition आती है, उपर वाली, इसलिए हम क्या बोलेंगे therefore, it is consistent B path के तरफ move करेंगे 2x-3y is equal to a 4x-6y is equal to 9 तो जो चीज़ इदर उसको इदर लियाए पहले step तो ये होगा equal to में 0 होना चाहिए, ठीक है 4x-6y-9 is equal to 0 अब हम क्या निकालेंगे a1, a2, b1, b2, c1, c2 a1 क्या नगा, 2 और a2, 4 minus 3, minus 6, minus 8, minus 9 अब हम इसको रखेंगे a1 by a2, b1 by b2, और c1 by c2 so minus से minus कर गया, minus से minus कर गया a2 की डिवन में 1 upon 2 पे आता है और ये भी so हमारे क्यार है, 1 upon 2 1 upon 2, 8 upon 9 यानि कि मैं इसको यहां लिख देती हूं a1 by a2 is equal to b1 by b2 but not equals to c1 by c2 ठीक है, यह आपस में बढ़ा बनी है कि कौन से कंडीशन ही होती है, पैले लाइन्स और पैले लाइन्स की कंडीशन ही होती है, इंकंसिस्टेंट तो हम लिखेंगे, therefore इस इंकंसिस्टेंट और यही पर ही यह आंसर जो है, ख़द मुझा है part c पर move करते हैं, 3 upon 2x plus 5 upon 3y is equal to 7 9x minus 10y is equal to 14 तो first step सबको इसलिए यह, 3 upon 2x plus 5 upon 3y minus 7 is equal to 0 9x 10y minus 14 is equal to 0 अब हम क्या जरेंगे, even by a2 मैं directly लिख रही हूँ अब आप समझ चूगे होगे कि कैसे लिखते हैं, even कितना है आपका, 3 upon 2 और a2 क्या है आपका a2 is 9 b1 क्या है, 5 upon 3 और b2 is minus 10 c1 is minus 7 c2 is minus 40 so 3 upon 2 और उसके साथ क्या है गए 9 तो 9 यहीं पर ही आजगा हूँ next 5 upon 3 और यह जो 10 है वो यहीं ही आजगा, minus 10 ब्रैकेट में रखेंगे, क्यों बुकॉर दो साइन कभी भी एक साथ नहीं आते हैं next is minus 7 upon minus 14 minus से minus cancel 3 के डेवन में 9 का बाते 3 पे तो क्या है आजगा, 1 upon 6 5 के डेवन में 10 का बाते 2 पे तो 1 upon minus 6 और यह क्या है गए गए 7 यहाद रखेंगा, 1 upon 2 यानि कि यह तो आप देख रहे हो कि A1 by A2 जो है, वो B1 by B2 के बराबर नहीं है क्यों नहीं है, वेकोज इसमें plus का जायन है और इसमें minus है, तो आपस में बराबर यह नहीं है, तो यह कोन से condition हो कि पहली, intersect line वाली तो हम इसे क्या बोलेंगे, it is consistent और हम लिख देखेंगे कि यह क्या है consistent है next part की तरफ बढ़ते हैं 5x minus 3y is equal to 11 minus 10x plus 6y is equal to minus 22 तो हम इदर लियाएंगे 5x minus 3y minus 11 is equal to 0 minus 10x plus 6y यह minus से तो यह तरहाएंगे के वाज़ेगा plus 22 is equal to 0 even by 2 क्या होगा directly करते हैं हम इसे 5 upon minus 10 is equal to minus 3 upon 6 is equal to minus 11 by 22 तो क्या होगा की तो कट तो जाएंगे 1 upon 2 minus का यह भी आएगा 1 upon 2 minus का और यह भी आएगा 1 upon 2 minus का सारे क्या रहे है minus 1 upon 2 minus 1 upon 2 student अगर नीचे minus है तो आप उसे उपर ला सकते है फिक है next अगर यह 3 नीचे बढ़ा so a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2 तो it is consistent इस question के 5 पार पर बढ़ते हैं और आखरी पार भी है यह क्या है 4 upon 3x plus 2y is equal to a 2x plus 3y is equal to 12 फर्स टेप सब को इदा लिया है तो 4 upon 3x plus 2y minus 8 is equal to 0 2x plus 3y minus 12 is equal to 0 अब हम क्या करेंगे a1 कितना है 4 upon 3 a2 is 2 b1 is 2 b2 is 3 c1 is minus 8 and c2 is minus 12 अब हम इसे रखेंगे a1 by a2 तो a2 इसरे आज़े रख 3 यह पास next b1 by b2 c1 by c2 minus से minus cancel यहां के आएगा 2 और यह क्या होगा अगर हम देखें तो यह आएगा 2 के डेवल में यह 4 पास आएगा यह 6 पे यह ज़ेगा 2 upon 3 तो क्या है रहा है जब का आज़े 2 upon 3 2 upon 3 और 2 upon 3 यानि कि a1 by a2 बराबर है किसके b1 by b2 के और b1 by b2 किसके बराबर है c1 by c2 के कौन सी condition आएगे यह condition है पैले lines होगी अब पैले lines के अदि consistent होती है तो हम लिखेंगे therefore it is consistent inconsistent sorry क्या लिखेंगे हम इसे inconsistent क्योंकि यह जो पैले lines है वो क्या होती है inconsistent तो हम लिखेंगे आपड कि therefore it is आपडाई DOOC एज आपडाई के जिफसे करताई नाट एच सक्याशन शप्सके ईपड़िया झाल के लिखेंगे झाल झाल